दोस्तों, लास्ट वीडियो में जब हमने मेथी के लड्डू और जवार के पापड़ की रेसिपी आपके साथ शेयर की थी, जो कि मम्मी ने बनाए थे, और सबने मम्मी की बहुत ही तारीफ़ की थी कि इस एज में भी मम्मी बहुत ही एक्टिव है। और यहाँ तो मैंने सिर्फ दो तीन रेसिपी आपके साथ शेयर की है, लेकिन मम्मी बहुत कुछ बनाते हैं जो मैं अपनी नई चैनल में दिखाती हूँ। मम्मी का हैंडक्राफ्ट, मम्मी का मशीन वर्क, वो सब देखना हो तो आप मेरी नई चैनल पर ज़रूर देखिएगा। और मेरी नई चैनल का नाम है Dharmi and Sid fitness and vlog, तो आप वहाँ पर ज़रूर देखिएगा। तो आज मम्मी नाचनी के पापड़ बनाएंगे और किस तरह से बनाएंगे वो हम वीडियो में देखेंगे। अब मम्मी नाचनी के पापड़ बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर एक पतीला, इस तरह का एक पतीला भरकर रागी का आटा लिया है और वज़न में ये आधा किलो रागी का आटा है, जिसे नाचनी का आटा भी कहते हैं। जितना रागी का आटा लिया है उतना ही हमें पानी लेना होगा। तो पानी को गर्म करने के लिए रखेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हो कि पानी में अच्छा सा उबाल आ गया है। तो अब इसमें बारी बारी सारे मसाले ऐड करेंगे। आप चाहे तो इसमें हरी मिर्च की पेस्ट भी ऐड कर सकते हो।
आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच जीरा और एक चम्मच तिल, और एक चम्मच पापड़ खार, एक चम्मच नमक। ये गैस बंद कर कर आटा डालेंगे हम इसमें।
तो यहाँ हमें गैस बंद करने के बाद नाचनी का आटा ऐड करना है और इसे अच्छे से मिलाना होगा। आटे को हम इस तरह से मिलाएंगे कि इसमें एक भी लम्स या गुठली ना रहे।
थोड़ा पानी कम लगता है, थोड़ा डालेंगे गर्म पानी, आधा कप जितना।
तो यहाँ पानी थोड़ा सा कम लग रहा था तो मम्मी ने आधा कप जितना पानी ऐड किया है और पानी भी हमें गर्म ही ऐड करना होगा। अब इस गर्म आटे को हम प्लास्टिक पर निकाल लेंगे और अच्छे से मसलना होगा। लास्ट वीडियो में जब मम्मी ने ज्वार पापड़ बनाए थे वो रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की थी, उसमें भी बताया था कि ये प्लास्टिक मम्मी ने सिर्फ पापड़ बनाने के लिए ही रखा है, क्योंकि मम्मी के यहाँ पापड़ बहुत बनते हैं। चावल का पापड़, ज्वार का पापड़, बाजरी के पापड़, मल्टीग्रेन पापड़, उड़द के पापड़, सब पापड़ मम्मी घर पर ही बनाते हैं। तो इस तरह का एक प्लास्टिक रखा है जिसमें जब हम गेहूं या चावल लेते हैं तब भरकर मिलते हैं, ये वही गुनी है। तो यहाँ आप देख सकते हो कि मम्मी ने अच्छे से मसल लिया है, तो इस तरह से सॉफ्ट हो जाना चाहिए। अब इसे स्टीम करना होगा। तो स्टीम करने के लिए पतीले में पानी रखा है और ऊपर एक छलनी रख दी है और छलनी को तेल लगाकर ग्रीस कर दिया है। अब मसले हुए आटे का इस तरह से पेड़ा बनाएंगे और बीच में होल करेंगे। तो अब इसमें सारे पेड़े रख दिए हैं।
अब इसे 20 से 25 मिनट के लिए स्टीम करना होगा। तो 20 मिनट के बाद आप देख सकते हो कि आटा अच्छे से स्टीम हो गया है। तो इसे गैस से उतार लेंगे और फिर से प्लास्टिक पर निकाल लेंगे और फिर से इसे अच्छे से मसलना होगा। स्टीम किए हुए आटे को अच्छे से मसलना ज़रूरी है। अगर आटे को अच्छे से नहीं मसलेंगे तो जैसे ही पापड़ सूखने के लिए रखेंगे वो फटने लगेंगे। तो इसलिए आटे को अच्छे से मसलना ज़रूरी है। और मसलने के लिए अगर इस तरह का प्लास्टिक होगा तो आसानी रहेगी। तो यहाँ मम्मी ने मसले हुए आटे को एक पतीले में निकाल लिया है और आटे को ढक्कन लगाना ज़रूरी है। अगर हम ढक्कन नहीं लगाएंगे तो आटा ऊपर से ड्राई होने लगेगा और पापड़ बेलने में परेशानी हो सकती है। अब मम्मी हमें ये भी दिखाएंगे कि उन्होंने पापड़ किस तरह से बेले हैं। तो आप चाहे तो इसे मशीन में भी बेल सकते हो, लेकिन मशीन में पापड़ पतले नहीं होते जितने हाथ से पतले होते हैं। तो मम्मी हाथ से ही पापड़ बेलना पसंद करते हैं। और मम्मी ने चकले पर इस तरह की प्लास्टिक की रंगोली लगा दी है, तो इसमें बार-बार प्लास्टिक लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती और आसानी से पापड़ बेल सकते हैं। तो मम्मी ने यहाँ बेलन पर भी तेल स्प्रेड कर दिया है और स्टिकर पे भी थोड़ा सा तेल स्प्रेड कर दिया है। अब जितना हो सके उतना पतला पापड़ बेल करके तैयार करना होगा। तो इस तरह से मम्मी ने यहाँ सारे पापड़ बना लिए हैं। अब इसे एक दिन घर में ही सूखने के लिए रख देंगे और एक दिन इसे धूप में रखना पड़ेगा ताकि पापड़ पूरी तरह से ड्राई हो जाए। तो दो दिन के बाद यहाँ आप देख सकते हो कि पापड़ अच्छे से सूख गए हैं। अब इस पापड़ को एयरटाइट कंटेनर में भरकर आप पूरे साल तक यूज़ कर सकते हो। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। फिर आप चाहे तो इसे रोस्ट करके भी खा सकते हो या फिर फ्राई करके भी खा सकते हो। दोस्तों, मम्मी ने बनाए हुए nachni papad की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और इस आसान सी रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मैं धर्मी फिर मिलूँगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।